यूएस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन बताया जा रहा था कि शायद ये बहुत ही ऐसी फाइट होगी जो बहुत ही क्लोज होगी, पर हुआ बिल्कुल इसके उलट। आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि जो donald trump हैं उन्होंने एक बहुत ही बड़े मार्जिन के साथ इस पर्टिकुलर इलेक्शन को जीता। Plus at the same time अगर हम बात करें परसेंटेज वोट्स की भी, तो वहाँ पर भी donald trump को 50% से ज़्यादा वोट्स यहाँ पे हमें टोटल देखने को मिल जाते हैं। अब ऐसे समय के ऊपर आप नोटिस कर पाओगे यहाँ पे पूरा रेड ही रेड आपको देखने को मिलेगा। us के अंदर donald trump definitely forty fifth president तो थे ही थे, अब वो फोर्टी सेवेंथ यूएस प्रेसिडेंट यहाँ पे बनने जा रहे हैं। बेसिकली इलेक्शन का रिजल्ट आ चुका है, पर जनवरी के ट्वेंटियथ ऑफ तारीख को यहाँ पर ये अगले प्रेसिडेंट यहाँ पे बन जाएँगे। ठीक है, अब यहाँ पर आपके दिमाग में जो डाउट आएगा वो ये होगा कि इसका भारत के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा। दोनों देशों के जो रिश्ते हैं अपने आप में काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छी मित्रता भी हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है दोनों देशों के लीडर्स के द्वारा। तो आने वाले समय के अंदर क्या इंपैक्ट इंडिया के ऊपर आएगा, trade कैसे इंपैक्ट हो सकता है, स्टॉक मार्केट के ऊपर क्या इंपैक्ट होगा, बाकी और फैक्टर्स भी हम यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। पहली चीज़ तो आप ये समझो कि अगर हम बात करें ना, ये जो इलेक्शन का रिजल्ट आया, यहाँ से रशिया बहुत खुश है, क्योंकि एक तरह से donald trump ने बार-बार बोला है कि जो आपकी लड़ाई थी रशिया और यूक्रेन की उसको वो खत्म करवाएँगे, तो रशिया को बहुत ज़्यादा फायदा यहाँ पे देखने को मिलेगा। Plus at the same time India भी काफ़ी हद तक खुश है, हम ये नहीं बोलेंगे बहुत खुश है, हम मॉडरेटली हैप्पी हैं, but on the other hand जो नेगेटिव जो हमें देखने को मिलता है वहाँ पर नोटिस करोगे आपकी यूरोप को अपने आप में काफ़ी सारे इश्यूज फेस करने पड़ सकते हैं, स्पेशली अगर मैं बात करूँ यूक्रेन की, राइट, क्योंकि यूक्रेन को जितनी ज़्यादा सपोर्ट जो बाइडन के समय मिल रही थी, शायद उतनी सपोर्ट अब donald trump के समय के ऊपर नहीं मिलेगी। At the same time China के ऊपर भी इंपैक्ट इसका आ सकता है, राइट। तो दुनिया में ना बहुत ही मिक्स्ड रिएक्शंस हमें देखने को मिल रहे हैं जब हम बात कर रहे हैं ये us इलेक्शंस की। साथ ही साथ जो इसराइल है ना वो भी बहुत ज़्यादा खुश है, क्योंकि आप नोटिस करोगे donald trump ने बढ़ चढ़ के इसराइल का सपोर्ट किया है पिछले कई सालों के अंदर। अब एक चीज़ हमें ये पता लगती है वो ये है, दरअसल में ना थियोडोर रूजवेल्ट, इनका एक बड़ी फेमस कोट है। दरअसल में ये भी ना usa के 26 प्रेसिडेंट रह चुके हैं। इन्होंने एक बात बोली है, the more you know about the past the better you are prepared for the future. यानी कि अगर हमें आने वाले चार सालों के लिए प्रिपेयर करना है, इंडिया को ये देखना है कि आने वाले चार सालों में क्या होगा, हमें कहीं ना कहीं पीछे जाना पड़ेगा। पीछे जाने का मतलब क्या है, donald trump का जो पहला टेन्योर था 2016 से लेकर 2020 के टेन्योर के बीच में जब वो राष्ट्रपति थे usa के अंदर, तो उन्होंने क्या-क्या चीजें कही थी, क्या-क्या करा था, उससे हमें काफी सारी चीजें यहाँ पे इंडिकेशंस देखने को मिलेंगी जो हमें हेल्प कर सकती हैं आगे आने वाली चीजों को समझने के लिए। अब थोड़ा अंडरस्टैंड करते हैं। देखो इंडिया और usa की जो आपके बीच में पार्टनरशिप है ना, that is comprehensive global and strategic partnership. Definitely ये पार्टनरशिप आने वाले समय में और इंक्रीज होती हुई देखने को मिलेगी। पता है क्यों? दोनों देशों के जो लीडर्स हैं उनके बीच में रिश्ते बहुत अच्छे हैं। Plus at the same time आप नोटिस कर पाओगे पिछले सालों के अंदर हाउडी मोदी हो गया, ठीक है, नमस्ते trump हुआ, इस तरह के बहुत बड़े-बड़े यहाँ पे इवेंट्स करवाए गए थे, राइट। तो आपस में जब दोनों लीडर्स की अच्छी आपस में पर्सनल बॉन्डिंग बढ़िया होती है, उसका फायदा दोनों देशों को मिलता ही मिलता है। पर नेगेटिव इंपैक्ट भी इसका हो सकता है। अगर आप लोग जानते होंगे donald trump ने ना बार बार इंडिया को टैरिफ किंग बोला है कि हम बहुत बड़ा टैरिफ लगाते हैं, कहीं ना कहीं us के प्रोडक्ट्स को मार्केट का एक्सेस हम नहीं देते। और इसी वजह से आप नोटिस करोगे इंडिया आज के समय usa को लगभग साल भर में 77 बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट करता है, वेयर हम इंपोर्ट करवाते हैं लगभग 42 बिलियन डॉलर का। तो यानी कि ना भारत को यहाँ पे फायदा होता है जब हम usa के साथ ट्रेड करते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको लगभग 35 बिलियन यूएस डॉलर एनुअली इसके आसपास हमें हमारा जो ट्रेड सरप्लस देखने को मिल जाएगा। अब us के जो प्रेसिडेंट donald trump जो बनने जा रहे हैं, अब अगर उन्होंने इसके अंदर कुछ छेड़खानी करी, जो कि वो कह रहे हैं कि उनको चेंज करेंगे, ये जो भारत को टैरिफ किंग को बोल रहे थे वो ऐसे नहीं बोल रहे थे, अगर इसके अंदर कुछ बदलाव हुआ तो हो सकता है जो हमें ट्रेड सरप्लस के अंदर जो फायदा देखने को मिलता है, हो सकता है ये फायदा ना हो। पर क्या ये इतना आसान है? नहीं, इतना आसान तो नहीं है। यहाँ पर दोनों कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। मैं आपको और एक्सप्लेन करता हूँ। इंडिया के ऊपर चलो चीजें बदलेंगी, पर साथ साथ बदलेंगी कहाँ पे? साथ साथ बदलेंगी चाइना के ऊपर। मैंने आपको बोला था कि donald trump का आना चाइना के लिए काफी खतरनाक भी हो सकता है, क्योंकि आप नोटिस करोगे 2016 से लेकर 2020 का जो टेन्योर था, उस समय भारत के साथ usa का रिश्ता काफी स्ट्रांग हुआ एंड चाइना से थोड़ा सा दूर जाता रहा। फॉर एग्जाम्पल, आप लोगों ने सुना होगा ट्रेड वॉर के बारे में। इसी समय us और चाइना के बीच में ट्रेड वॉर हमें देखने को मिली। चाइना के ऊपर जो प्रोडक्ट्स थे उनके ऊपर बहुत मैसिव लेवल के ऊपर us ने टैरिफ इंपोज किए। एंड अब donald trump का यह भी कहना है कि हो सकता है जो प्रोडक्ट्स हों जो चाइना से एक्सपोर्ट किए जा रहे हैं, usa के अंदर बेसिकली इंपोर्ट हो रहे हैं, उनके ऊपर 60% तक टैरिफ लगाया जा सकता है। अगर ऐसा हो गया, अगर donald trump ने अपनी बात पे वो कायम रहे, तो हो सकता है कि जो प्रोडक्ट पहले लेट से हजार रुपए का या हजार डॉलर का लेट से us मार्केट में जाता था, अब वो 60% ज्यादा रेट के साथ जाए। तो उससे क्या होगा, चाइनीज प्रोडक्ट महँगे हो जाएँगे। इससे कहीं ना कहीं चाइना को बहुत बड़ा नुकसान फेस करता हुआ देखने को मिल जाएगा। एंड अगर ये चाइना का नुकसान होता है, कहीं ना कहीं वहाँ उस नुकसान को फुलफिल करने के लिए, वो ट्रेड का जो गैप था उसको फुलफिल करने के लिए भारत पिक्चर में आ सकता है। भारत के अलावा और भी बहुत सारी कंट्री हैं, पर डेफिनेटली भारत को भी बेनिफिट मिल सकता है। तो यानी कि अगर हम बात करें ना ट्रेड की, तो ट्रेड के दोनों एस्पेक्ट हैं। पहली बात तो ये टैरिफ्स में बदलाव करेंगे भारत के साथ, उससे कहीं ना कहीं भारत को नुकसान हो सकता है, बट चाइना के ऊपर टैरिफ लगाना बहुत बड़े लेवल के ऊपर इंडिया को फायदा भी दे सकता है। तो दोनों एस्पेक्ट हैं। प्लस आप लोग जानते होंगे जब इनका टेन्योर वन था ना, जब 2016 से 20 तक ये प्रेसिडेंट थे, उस समय जो जीएसपी, जो सिस्टम इंडिया के ऊपर भी एप्लीकेबल था, जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस, वो भी इन्होंने खत्म किया था। तो ये भी एक नेगेटिव चीज उस समय भारत और usa के रिश्ते के बीच में हुई थी, तो उसका इंपैक्ट तो उस समय था ही था। अब हो सकता है फर्दर ये टैरिफ्स को और इंक्रीज करें, तो that could be an issue.
इसके साथ ही साथ आप जानते होंगे चाइना के कॉन्टेक्स्ट में अगर मैं बात करूं तो दरअसल में ना इंडिया यूएसए तो क्वाड का हिस्सा है ही है, उसके साथ ही साथ आपका जापान, आपका ऑस्ट्रेलिया, ये भी आपके क्वाड का हिस्सा देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पर क्वाड को ऑपरेशनलाइज करने के अंदर आपके donald trump का और डेफिनेटली जापानीज पीएम का बहुत बड़ा रोल रहा था। जब trump से पहले उतना क्वाड के बारे में बात नहीं होती थी, पर trump का फोकस कहीं ना कहीं इंडो पैसिफिक के ऊपर काफी अच्छा खासा है एंड हम एक्सपेक्ट करेंगे कि इंडो पैसिफिक का जो बेनिफिट है वो इंडिया को भी साथ साथ यहाँ पे मिलता रहेगा। प्लस साथ ही साथ अब जैसे 2025 आने ही वाला है, 2025 का जो क्वाड समिट होगा ना वो भारत में ही होल्ड किया जाएगा, यानी कि अगले साल 2025 में donald trump भारत में आएंगे। तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि आपस में कुछ और अच्छे भारत और usa के बीच में कुछ और अच्छे समझौते भी हो सकते हैं। इवन अगर मैं बात करूँ ना, जब हम बात कर रहे हैं 2016 से 2020 की, उस समय बहुत सारे डिफेंस एग्रीमेंट्स भी इंडिया और usa के बीच में साइन हुए थे। फॉर एग्जांपल बेका, राइट, donald trump ने और भी बहुत सारे एग्रीमेंट साइन किए थे। तो वो सब बेनिफिट्स भी हो सकते हैं आगे और एक्सटेंड हो, इंडो पैसिफिक का बेनिफिट इंडिया को मिले, तो these could be definitely some very good benefits for India in the coming years. इसके अलावा दोस्तों बात करूं, trump ने ना जैसे टैरिफ किंग तो बोला ही था, इसके अलावा इन्होंने ये भी बोला था कि वो हो सकता है कि इंडिया के ऊपर रेसिप्रोकल टैक्स लगाएं। जैसे फॉर एग्जांपल आप लोगों ने ना ये हार्ले डेविडसन का केस बड़ा सुना होगा, राइट। इंडिया के अंदर जो हार्ले डेविडसन की बाइक को हम इंपोर्ट कराते हैं उसके ऊपर बहुत बड़े लेवल के ऊपर ड्यूटीज लगाई जाती हैं एंड donald trump को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं है। उन्होंने भारत को बार बार बोला है कि आप अपने जो टैरिफ्स हैं उसको कम कीजिए, अगर आप नहीं करते हो तो हो सकता है कि वो भी रेसिप्रोकल टैक्स लगाएं। रेसिप्रोकल का टैक्स मतलब ये होता है कि अगर एक कंट्री दूसरी कंट्री से कुछ मंगवा रही है, वहां पर ज्यादा टैक्स लगाया जा रहा है तो दूसरी कंट्री भी सेम करने लग जाए। तो ये कह रहे हैं कि इंडिया अगर ज्यादा टैक्स लगा रहा है ना हमारे ऊपर, तो हम भी ज्यादा टैक्स लगाएंगे इनके प्रोडक्ट्स के ऊपर। तो ये है रेसिप्रोकल टैक्स। तो ये धमकी भी दी थी एक तरह से, आप ऐसा कह सकते हो। तो let's see क्या होता है हार्ले डेविडसन के बारे में। इसके अलावा अगर हम बात करें ना तो आप जानते होंगे donald trump के एक बहुत ही बड़े समर्थक रहे हैं इलॉन मस्क। इवन बहुत सारी उनकी जो रैलीज थी, पेंसिल्वेनिया की रैली हो गया और बहुत सारी रैलीज के अंदर इलॉन मस्क यहाँ पे आए भी थे एंड उन्होंने बढ़ चढ़कर आपके donald trump के लिए खूब प्रचार भी किया था। अब हो सकता है कि जो टेस्ला है और आपका जो स्टारलिंक है ये प्रोजेक्ट्स इंडिया में एंटर करें, इनको अच्छी खासी यहाँ पे मार्केट, यहाँ पे प्रेजेंस मिले, ऐसा भी हमें देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ अगर हम बात करें यहाँ पे ट्रेड पॉलिसी मैंने आपको एक्सप्लेन किया, यहाँ पे जो donald trump का एक बहुत ही फोकस है that is upon make America great again, ठीक है, ये पूरा इनका कैंपेन ही आप इसके बारे में जानते होंगे। इमिग्रेशन के ऊपर भी ये काफी टाइट होने वाले हैं, ठीक है, काफी स्ट्रिक्टर इनको यहाँ पे नॉर्म्स लगाए जाएंगे, तो उससे भी कहीं ना कहीं ना इंपैक्ट हो सकता है। हालांकि IT services हो गया या कुछ और एक्सपोर्ट्स हो गया उसके ऊपर इंपैक्ट नहीं आएगा, पर अनस्किल्ड वर्कर्स के ऊपर डेफिनेटली इसका इंपैक्ट आ सकता है और जो इलीगल माइग्रेशन है उसके अगेंस्ट तो बिल्कुल बड़े लेवल के ऊपर ही है। इसके अलावा अगर हम बात करें ना तो एनर्जी सेक्टर में भी कुछ हमें फायदा देखने को मिल सकता है। दरअसल में यहाँ पर donald trump का ये बोलना है कि usa भी अच्छे खासे लेवल के ऊपर आने वाले समय के अंदर ऑयल को बेसिकली कच्चे तेल को यहाँ पर वो एक्सपोर्ट करना स्टार्ट करेंगे। अगर ऐसा होता है तो माना यह जा रहा है कि क्रूड ऑयल के जो दाम हैं आने वाले समय के अंदर नीचे गिर सकते हैं। एंड क्योंकि इंडिया दुनिया का one of the largest importer है क्रूड ऑयल का, तो इंडिया को यहाँ पे बेनिफिट हो सकता है इस चीज का कि हम ये जो कच्चा तेल दूसरे देशों से मंगा रहे हैं वो हमें सस्ते रेट के ऊपर मिलना पॉसिबल है। इसके साथ साथ डिफेंस, मैंने जैसा आपका कहा कि क्वाड हो गया और बहुत सारी चीज़ों के अंदर हम अपना चीज़ें बढ़ाएंगे। Plus at the same time Trump के आने से हेल्थ केयर या जो फार्मा सेक्टर है इसको भी इंडिया का बूस्ट मिलेगा। स्पेशली अगर मैं बात करूं हमारी जेनरिक मेडिसिन को यहाँ पर एक मैसिव लेवल का बूस्ट देखने को मिल सकता है। इसके साथ ही साथ कुछ हमारे जो मैन्युफैक्चरिंग एंड डिफेंस सेक्टर्स हैं, ठीक है, तो उनको बेनिफिट होगा। दोनों कंट्रीज के अंदर जो कंपनीज हैं आपस में अगर आपस में मिलके अच्छी चीज़ें करेंगे तो that is important. Plus at the same time अभी देखो जैसे जो बाइडन ने खूब पैसा दिया है यूक्रेन को और donald trump का बोलना है कि वो एक तरह से जो पैसे की फंडिंग है यूक्रेन को बंद कर देंगे, राइट, एंड कोशिश करेंगे कि जो दुनिया के जो युद्ध चल रहे हैं उनको रिजॉल्व कराएं। अगर ऐसा हो जाता है, अगर ये जो युद्ध चल रहे हैं इतने लंबे समय से अगर वो खत्म हो जाते हैं तो उस केस में भारत को भी फायदा होगा, क्योंकि जो सप्लाई चेन कहीं ना कहीं टूट चुकी थी उनके ऊपर हम यहाँ पे अब वापस से काम कर पाएंगे। इवन अगर हम बात करें, देखो रशिया के ऊपर सैंक्शंस भी लगे हुए हैं अलग अलग तरह के, अगर वो सैंक्शंस हटते हैं तो उसको इंडिया को भी फायदा होगा और रशिया को तो फायदा होगा ही होगा। हमारी जो मिलिट्री कैपेबिलिटीज हैं उनके ऊपर भी हम फोकस कर पाएंगे। भारत डायनेमिक्स हो गया, एचएएल हो गया, इन कंपनीज को डेफिनेटली यहाँ पे फायदा देखने को मिल सकता है। Plus at the same time Trump ने बिजनेस के बारे में भी बहुत बड़ी बड़ी बातें कही हैं। उन्होंने कहा है कि हो सकते हैं जो टैक्स रेट्स हैं वो बहुत मैसिव लेवल के ऊपर वहां पे रिड्यूस कर दी जाएं, तो ease of doing business definitely यहाँ पे बढ़ेगा। बहुत लो लेवल के ऊपर आपके जो टैक्स रेट्स होंगे कॉर्पोरेट टैक्स, उनको कर दिया जाएगा। इससे एनवायरनमेंट जो होगा पूरी दुनिया में बिजनेस फ्रेंडली हो सकता है। एंड यही सारी चीजें ना कहीं ना कहीं बताया जा रहा है कि हो सकता है इसकी वजह से स्टॉक मार्केट के अंदर एक शॉर्ट टर्म के अंदर एक अच्छी खासी रैली हमें देखने को मिल सकती है इस सेक्टर्स के अंदर। बाकी अगर हम बात करें यहाँ पर कुछ नेगेटिव एस्पेक्ट भी हैं। ऐसा भी बताया जा रहा है कि ट्रंप प्रेसिडेंसी के अंदर हो सकता है कि जो महंगाई है ना उसमें हमें एक इंक्रीज होता हुआ देखने को मिलेगा, क्योंकि आप नोटिस करोगे जैसे फॉर एग्जांपल इंटरेस्ट रेट हो सकता है आने वाले समय के अंदर बढ़े, राइट, एंड अकॉर्डिंगली उसका नेगेटिव इंपैक्ट इंडियन कंपनीज के ऊपर भी पड़ सकता है। साथ ही साथ अगर बहुत ज़्यादा सरकार डेफिसिट स्पेंडिंग करेगी, यानी कि घाटे के अंदर घाटे के थ्रू यहाँ पे बजट का खर्चा करेगी, उसके माध्यम से भी उसका नेगेटिव इंपैक्ट इंडियन कंपनीज के ऊपर पड़ सकता है। साथ ही साथ ऐसा भी माना जा रहा है कि आने वाले समय के अंदर जो आपका यूएस डॉलर होगा वो और स्ट्रेंथन होगा, राइट। ये जो सारी पॉलिसी है इससे कहीं ना कहीं जो डॉलर है वो और मजबूत होगा। डॉलर मजबूत होगा तो रुपया सामने उसके कंपैरिजन में कमजोर होता हुआ देखने को मिल जाएगा। एंड एक कमजोर रुपया होने से हमारा एक्सपोर्ट तो बढ़ेगा, पर हम जो चीजें बाहर से इंपोर्ट करवाते हैं वो इंपोर्ट हमारे एक्सपेंसिव हो जाएंगे। तो यानी कि अगर हम कोई सामान बाहर से मंगा रहे हैं ना, हो सकता है वो महंगे रेट के ऊपर आए क्योंकि हमारा जो रुपया था वो कमजोर हो चुका है। तो ये सब चीजें हो सकती हैं। एंड अगर कोई सामान हम बाहर से मंगा रहे हैं और वो महंगा आ रहा है, इससे कहीं ना कहीं भारतीय मार्केट के अंदर भी महंगाई के हमें चांसेस हमें देखने को मिल सकते हैं। साथ ही साथ मैंने जैसे बताया था कि यूएस मार्केट्स के अंदर अच्छी खासी रैली देखने को मिल सकती है। अगर हम बात करें 2016 से 2020 के टाइम की, तो उस टाइम में आप नोटिस कर पाओगे जो नैस्डैक था ना, वहाँ पर 77% उसने यहाँ पे गेन किया। हमारा जो निफ्टी था उसने लगभग 38% की यहाँ पे ग्रोथ दिखाई थी इन दीज फोर ईयर, 2016 से 2020 की बात कर रहा हूँ। बाकी देखो एच वन बी वीज़ास के ऊपर जो रिस्ट्रिक्शंस होंगी, बहुत ज़्यादा इंपैक्ट तो नहीं आना चाहिए इस चीज़ का इंडिया के ऊपर, ठीक है ना। बट अदरवाइज आप नोटिस कर पाओगे कि हो सकता है कि ग्रीन कार्ड होल्डर्स हो गया, राइट, आपका इनको कम कर दिया जाए, ठीक है। बेसिकली यूएस हायरिंग जो होगी वो आपकी लोकल लेवल के ऊपर होगी, that can be one of the things. बाकी जो फार्मास्यूटिकल हो गया एंड उनके ऊपर भी इंपैक्ट हमें यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो ये कुछ चीज़ें थी जो हमें यहाँ पे पता होनी चाहिए। अगर मैं मोटा मोटा बताऊँ ना तो पॉइंट यही है कि ट्रंप प्रेसिडेंसी से इंडिया को कुछ जगह पे बेनिफिट्स भी देखने को मिल सकते हैं, plus at the same time कुछ जगह के ऊपर हमें यहाँ पे कुछ नेगेटिव एस्पेक्ट भी इसके हो सकते हैं। पॉइंट यही है कि देखो इंटरनेशनल रिलेशन का एक बहुत ही थंब रूल है कि सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ होती है नेशनल इंटरेस्ट। तो ट्रंप भी यहाँ पे अपने नेशनल इंटरेस्ट में ही फोकस करेंगे, तभी उनकी जो टैगलाइन है ना मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, वो उसी के ऊपर फोकस रखेंगे। अब उस चक्कर में उनको रशिया के ऊपर, चाइना के ऊपर, इंडिया के ऊपर कुछ यहाँ पे चेंजेस करने पड़े तो डेफिनेटली वो करेंगे भी, राइट। और इसी पर्टिकुलर जो आपका आईआर का जो प्रिंसिपल है ना, उसके हिसाब से हम देख पाएंगे कि डेफिनेटली इंडिया और यूएस का रिश्ता काफ़ी सारे मामलों में यहाँ पे बेहतर भी होगा। वेर एस ट्रेड के मामले में हो सकता है कि अगर कुछ यहाँ पे रैंडम चीज़ें होती हैं, कुछ अनसर्टेन चीज़ें होती हैं, उसका दोनों देशों के ट्रेड के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट भी हमें देखने को मिल सकता है। तो आई होप दोस्तों आपको ये आज का सेशन अच्छे से समझ आया होगा, समझ आया होगा कि क्या पॉसिबिलिटीज आने वाले चार सालों की। इसी तरह से दोस्तों आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Thank you so much for joining, all the very best.